मुझसे मेरे स्टूडेंट्स ने एक क्वेश्चन पूछा था कि सर आपका सबसे बड़ा रिग्रेट क्या है? तो रिग्रेट ये था कि भाई जब मैं 20 साल का था, 18 साल का था, जब से मैंने अपना होश संभाला था, जब मैंने अपना फर्स्ट बिजनेस इनकम या बस फर्स्ट प्रोफेशनल इनकम कमाई थी, तब से मैंने उतनी शिद्दत से इन्वेस्ट नहीं किया, या सच बोलूँ तो ढंग से इन्वेस्ट नहीं किया। क्या आप भी इस रिग्रेट के साथ जीना चाहते हैं? नहीं ना। मैं 33 साल की उम्र में, जैसा कि आपको हमेशा बताता हूँ, मैं फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो गया था। खुशकिस्मती थी कि मेरी एक्टिव इनकम बहुत अच्छी रही, लेकिन मुझे पता है कि हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं है। But at the same time मैं आपको ये ज़रूर बोलूँगा कि आप अपना समय वेस्ट मत कीजिए, इन्वेस्ट करना शुरू कीजिए आज से, अभी से। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कैसे एक व्यक्ति जो 18, 19, 20 साल का है वो अपनी इन्वेस्टिंग शुरू कर सकता है, कहां से जो है उसे शुरुआत करनी चाहिए और कैसे कैसे जो है उसे आगे बढ़ना चाहिए। वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा और मैं जो भी सवाल आपसे पूछूंगा उनका कमेंट बॉक्स में जरूर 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 जवाब दीजिएगा। इस वीडियो में कोई हैक नहीं बताने वाला कि आप दो दिन में कैसे अमीर बन सकते हैं, आप दस दिन में कैसे अमीर बन सकते हैं, बट मैं ये ज़रूर बता सकता हूँ कि आप लोग जो है छोटे छोटे इन्वेस्टमेंट से शुरू करके एक बड़ा कॉर्पस कैसे क्रिएट कर सकते हैं। जब मैं बात करता हूँ 18, 19, 20, 21 साल के किसी व्यक्ति की, तो उसने अपना करियर अभी शुरू भी नहीं किया होता है। हाँ, कुछ लोग ज़रूर होते हैं जिनकी शायद इंटर्नशिप चल रही हो या फिर उन्होंने कोई जॉब शुरू कर दी हो, तो उनके पास कुछ इनफ्लो ज़रूर आ रहा होता है। अदरवाइज इस 18 से 22 साल या 18 से 24 साल के व्यक्ति के पास अभी पैसा जो है वो आया ही नहीं होता है। वो कहाँ से चीज़ें ले रहा होता है? मम्मी पापा का सपोर्ट चल रहा होता है या थोड़ी बहुत पॉकेट मनी मिल रही होती है या फिर कुछ साइड जॉब्स करके वो कभी कभी थोड़ा बहुत पैसा कमा लेता है। मेरा पहला सवाल आप लोगों से यह है कि क्या है वो मिनिमम अमाउंट जो आप इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हैं? It may be hundred rupees per month, it may be five hundred rupees per month for some, it may be one thousand rupees per month for some, और हो सकता है किसी के पास पाँच हज़ार रुपये महीने भी हो इस उम्र के अंदर। तो सबसे पहले मुझे कमेंट में बताइए कि किस मिनिमम अमाउंट से आप शुरू करना चाहते हैं। मैं बताऊंगा कि वो मिनिमम अमाउंट जो है आपने कहाँ पे इन्वेस्ट करना है। Let us start from the lowest amount, hundred rupees per month, सौ रुपये महीना यानी बारह सौ रुपये साल। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आपके पास ये भी अपॉर्चुनिटी है तो आप बिल्कुल ना छोड़ें। आप हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ से भी इन्वेस्टिंग करना शुरू कर सकते हैं। यस, आपने सही सुना, hundred rupees, one fifty rupees, two hundred rupees, जो भी आपको पर मंथ अमाउंट छोटे से छोटा सही लगता है ना, आप उससे इन्वेस्टिंग करना शुरू कर सकते हैं। सर मैं ऐसा ना करूं कि मैं दस साल वेट कर लूं और उसके बाद जब बहुत सारा पैसा आ जाए तो मैं इन्वेस्टिंग करना शुरू करूं। तो एक लाइन सुनिए और अपने दिमाग में परमानेंटली डाल लीजिए, do not make best the enemy of better. आप बेस्ट को अपने बेटर का दुश्मन ना बनाएं। आज अगर आपके पास हंड्रेड रुपीज से आप शुरुआत करेंगे तो आप लोगों को पता है क्या इसके इंपैक्ट क्या आने वाला है। नंबर वन, आपने इन्वेस्टिंग शुरू कर दी और आपको पता है आधे से ज्यादा लोग इन्वेस्टिंग शुरू ही नहीं कर पाते। नंबर टू, बहुत ध्यान से सुनिएगा, अब आपका इंटरेस्ट जागेगा towards this field of investing. यही गलती मुझसे हुई थी, मैंने इन्वेस्टिंग शुरू नहीं करी। जब शुरू नहीं करी तो भाई मेरा इंटरेस्ट भी नहीं जागा, लेकिन जब आप इन्वेस्ट कर देंगे तो आपका इंटरेस्ट जो है वो जाग जाएगा और आप लोगों को हमेशा ये रहेगा कि मुझे देखना है कि हो क्या रहा है। मैं आपको इसके ऊपर भी गाइड करूंगा कि बहुत ज़्यादा भी भाई नॉइस सही नहीं होता है, लेकिन यस आपका इंटरेस्ट जो है अब जाग जाएगा, आप इसके बारे में सीखने के लिए तत्पर हो जाएंगे, आप कोशिश करेंगे मैं और जानूं और पहचानूं और देखूं कि क्या चीज़ें हो रही हैं। सर ये तो आपने बता दिया कि सौ रुपये महीने से भी शुरू करूं, लेकिन कहां पे इन्वेस्ट करूं मैं सबसे पहले जाके? तो मेरी बात को सुनिएगा ध्यान से। एक बात मैं आपको और बता दूं, ये सौ रुपये महीने से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो बात। आप लोग यूथ हैं कंट्री का, इस बात को ध्यान से सुनिएगा। ऐसे इन्फ्लुएंसर्स को फॉलो ना करें जो आपको इन्फ्लुएंस करके ज़बरदस्ती ऐसी चीज़ें दिखाते हो, एक फ्लैम्बॉइंट आपका लाइफस्टाइल दिखाते हो, जिन्हें देख के आप मोटिवेट हो जाते हो कि मैं भी ये वाले जूते लूंगा, मैं भी ये वाली गाड़ी लूंगा। देखिए आप फॉलो कीजिए, लेकिन एटलीस्ट ये भावना मत रखिए अपने अंदर। मैं क्या कहना चाहता हूँ, please do not buy things to show off. और उन चीज़ों को लेने के लिए अगर आप लोन ले रहे हैं तो आप तो और भी बहुत ज़्यादा बड़े हैं। शो ऑफ करके कभी कोई चीज़ बाय नहीं करनी है। ए बी, आपने एक बात ध्यान रखना है कि आपने कभी भी किसी को देख के ये नहीं सोचना है कि यार ये मैं भी लूंगा, उसने किया तो मैं भी ये मैं भी जो है ये वाली बाइक लूंगा। Never do it. Unnecessary credit card expenditure और अननेसेसरी लोन से दूर रहें। आजकल आपके आसपास जो है लोग मंडराते रहते हैं। फोन खरीदने तक के लिए, दस हजार का फोन खरीदने तक के लिए आपको लोन जो है वो दिया जा सकता है और वो बड़े खुश होते हैं आपको लोन देके। आपके चक्कर में हम लोगों की जो है वो वेल्थ बढ़ रही है। कैसे? बजाज फाइनेंस की वजह से। खैर ये कॉन्टेक्स्ट अभी आपको समझ नहीं आया होगा, इसको छोड़ दीजिए। My point is very simple, my point is please guys, आप लोगों ने इन्वेस्टमेंट शुरू करनी है और फालतू के खर्चों को जो है वो खत्म करना है, खत्म खत्म, जीरो करना है। मैं मिनिमाइज करने को नहीं बोल रहा हूं, खत्म करना है। नेसेसिटीज में जिए। ये जो उम्र है ना, इसमें आप सिर्फ और सिर्फ नेसेसिटीज पे ध्यान दीजिए, तभी आपकी जो है एक जबरदस्त वेल्थ कॉर्पस जो है वो क्रिएट हो पाएगा। अब सवाल आता है कि ये सौ रुपए जो मेरे पास है, मैं इसे इन्वेस्ट कहां करूं? देखो भाई, वैसे तो इसमें कई लोग आपको बोलेंगे और आपको ऐसे डिमोटिवेट करेंगे, सौ रुपए में नंगा नहाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या। मैं आपको बता दूं, इस सौ रुपए में नंगा नहाएगा भी, निचोड़ेगा भी और बचाएगा भी, राइट। क्या करना है आप लोगों ने? स्टेप वन, आप जाइए IDFC mutual fund की वेबसाइट पे, वहां पे आप लोग हंड्रेड रुपीज पर मंथ से इंडेक्स फंड में इन्वेस्टिंग करना शुरू कर सकते हैं। अगर कोई आपको कहता है नहीं हो रही है तो आप सिंपली जिसके साथ भी आपका डीमैट अकाउंट है, जीरोधा के साथ, आप स्टॉक्स के साथ, जहां भी आपका जो भी डीमैट अकाउंट है, आप लोगों ने बस एक काम करना है, डीमैट अकाउंट में जाके निफ्टी बीस जो है वो बाय कर लेनी है। इस समय एक सौ साठ रुपए के आसपास की जो है वो चल रही होगी, चाहे एक यूनिट बाय कर लीजिएगा, लेकिन बाय जरूर कर लीजिएगा। अब ये कोई डायरेक्ट इन्वेस्टिंग एडवाइस नहीं है, मैं आपको एजुकेशनल पर्पस के लिए बता रहा हूं। आप जो भी करेंगे आप उसके लिए खुद रिस्पॉन्सिबल होंगे, but I am trying to guide you कि these are the things जो आप कर सकते हैं। सर क्या मैं डायरेक्टली जाके अभी इक्विटी बाय कर लूं? क्या मैं डायरेक्टली जाके सर एक्स वाई जेड बैंक का या एक्स वाई जेड कंपनी का शेयर बाय कर लूं? मैं आपको बोलूंगा कि आप समझिए, क्या आपको पता है एक कंपनी का Fundamental Analysis कैसे करते हैं? क्या आपने पहले कभी किसी कंपनी का Fundamental Analysis किया है? अगर हाँ तभी जाइएगा, otherwise please don't do this, please don't do this. Relaxed रहिए। अभी आप लोग इंडेक्स फंड से अपना पहला इन्वेस्टमेंट जो है वो शुरू कर सकते हैं। पूरी रिसर्च करने के बाद पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप लेंगे। बस वहां पे आप छोटे अमाउंट से एक अच्छा डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। Sir what about those traditional options? हमारे पापा बोलते हैं एफडी कराओ, आरडी कराओ, और एफडी आरडी करा के रख दो। हमारे पापा ने तो हमारे कुछ पैसों की एफडी करा भी रखी है।
Let me tell you guys, it's a waste. Return बहुत कम है, टैक्स एफिशिएंट है नहीं, तो अल्टीमेटली आपका पैसा जो है वो डिप्लीट हो रहा है, डिटीरियोरेट हो रहा है, खत्म हो रहा है। उन एफडीज को छोड़िए और इंडेक्स फंड से इन्वेस्टिंग जो है अपनी शुरू कीजिए प्रॉपर रिसर्च के बाद। एट द सेम टाइम मैं आप लोगों को बोलूंगा एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, और वो बात क्या है, आज घर में अपने पापा से मम्मी से बैठ के बातचीत कीजिए, क्या उनका हेल्थ इंश्योरेंस है। अगर उन्होंने हेल्थ इंश्योरेंस ले रखा होगा तो डेफिनेटली आप भी उसके अंदर कवर्ड होंगे। अगर नहीं है तो सबसे पहले सारी इन्वेस्टिंग वगैरह सब छोड़िए, पहले हेल्थ इंश्योरेंस दिलवाइए पापा मम्मियों को और आपके घर में जो आपके भाई बहन है उनको। ये बहुत जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है। और आपको बता दूं एक साथ साथ कि हेल्थ इंश्योरेंस अगर आप लेते हैं तो आपको सेक्शन 80D के अंदर डिडक्शन भी मिलती है। डिपेंडिंग अपॉन दी एज पच्चीस हजार से लेकर पचास हजार तक की डिडक्शन आप लोग क्लेम कर सकते हैं। इसके बाद दूसरी चीज जो आपने आज घर में चेक करनी है वो है इंश्योरेंस। आप अगर मुझे फॉलो कर रहे हैं तो पिछले आठ साल से मैं ये राग अलाप रहा हूं, लेकिन आज मैं हैरान हो जाता हूं कि लोगों को इस बारे में नहीं पता है। आप लोगों को लेना है टर्म इंश्योरेंस, जिसमें प्योरली जो है इंश्योरेंस एलिमेंट होता है। एक बात मैं आपको बता दूं कि अगर अभी आप अर्न नहीं करते हैं तो आपको टर्म इंश्योरेंस नहीं मिलेगा। जनरली स्पीकिंग दो साल की रिटर्न ऑफ इनकम मांगी जाती है टर्म इंश्योरेंस के लिए। तो अगर अभी आप लोग अर्न नहीं करते हैं तो आपको टर्म इंश्योरेंस नहीं मिलेगा। But at the same time अगर आपके ब्रदर हैं, आपके सिस्टर हैं जिन्होंने भी जॉब शुरू करी, आप उनको मोटिवेट कर सकते हैं टर्म इंश्योरेंस के लिए, अपने फादर को भी मोटिवेट कर सकते हैं टर्म इंश्योरेंस के लिए। एक बात जरूर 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 बोल दीजिएगा कि टर्म इंश्योरेंस लेना ही लेना है, मैंडेटरी है, इसके बिना आगे जिंदगी नहीं चलेगी। ये बात याद रखिएगा और ये बात कम्युनिकेट भी कर दीजिएगा। तो चीजें बिल्कुल क्लियर है, इन्वेस्टिंग शुरू करनी है, इंडेक्स फंड में हम लोग रिसर्च करने के बाद इन्वेस्ट कर सकते हैं, डायरेक्ट स्टॉक्स में भी नहीं जाना है, इवन डायरेक्ट Mutual Funds में भी नहीं जाना है। और कुछ ऐसे टूल्स जहां पे सर आपको बोला जाता है कि हम आपका पोर्टफोलियो डिजाइन करके देंगे या ऑटोमेटेड पोर्टफोलियो डिजाइन है, वहां पे भी अभी मत जाइए, वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। अगर अभी आप बिगनर हैं तो आपके लिए इंडेक्स फंड सबसे सेट है। उसके बाद लेकिन याद रखिएगा लोन्स नहीं लेने हैं, आपने लाइफ इंश्योरेंस अपने घर में आज चेक करवाना है, हेल्थ इंश्योरेंस अपने घर में चेक कराना है। हेल्थ इंश्योरेंस सेक्शन एटी में डिडक्शन दिलाता है, लाइफ इंश्योरेंस एटी सी में डिडक्शन दिलाता है। Sir what about those PPF and Sukanya Samriddhi scheme? तो मैं आपको बोलूंगा उनके लिए अभी आप लोग रुक जाइए। सुकन्या समृद्धि स्कीम तो तभी मिलती है जब आपके घर में एक डॉटर हो, और पीपीएफ में डेफिनेटली आप लोग इन्वेस्ट करना शुरू कर सकते हैं। बट अभी के लिए आपके पास ना आपकी रिस्क एपेटाइट बहुत जबरदस्त होनी चाहिए इस समय। मतलब जबरदस्त से मतलब मेरा ये नहीं है कि उठा के पेनी स्टॉक्स में घर बेच के पैसे लगा दिए, घर गिरवी रख के, ऐसा नहीं बिल्कुल भी। लेकिन आपकी एज के हिसाब से अभी मैं आपको पीपीएफ सजेस्ट नहीं कर रहा हूं। जैसे जैसे आप बड़े होंगे आपके पास इनकम आने लग जाएगी, तो अपनी इनकम का एक पोर्शन जरूर हम लोग पीपीएफ में डालेंगे, जरूर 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 डालेंगे, उसको छोड़ना नहीं है। वो एक जादुई चीज है जो सरकार की तरफ से हमें बहुत कम चीजें मिलती है सरकार की तरफ से, लेकिन वो एक गिफ्ट है। तो पब्लिक प्रोविडेंट फंड को हम लोग जरूर यूज करेंगे। और अगर आपके घर में डॉटर है तो आप लोग ब्लेस्ड हैं, सन है तो भी ब्लेस्ड हैं, बट डॉटर है तो सुकन्या समृद्धि स्कीम की ब्लेसिंग भी जो है आपके पास रहेगी।
और कौन सी एसेट क्लास मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूं? देखिए, मैं कभी भी आप लोगों को गोल्ड सजेस्ट नहीं करता, मैं आप लोगों को कभी भी रियल एस्टेट सजेस्ट नहीं करता। रियल एस्टेट का टिकट साइज इतना बड़ा होता है कि मुझे लगता है कि अभी हम लोग उस तरफ नहीं जा सकते हैं। ना ही मैं आपको क्रिप्टो करेंसी सजेस्ट करता हूं। क्रिप्टो करेंसी खेलने के लिए पाँच रुपये, दस रुपये, सौ रुपये, आई थिंक सौ रुपये से कम कहीं में मिलेगी नहीं आपको, तो सौ रुपये आप लोग जो है जस्ट अपने इंटरेस्ट के लिए डाल के रख सकते हैं। बट उस पर भी ध्यान रखिएगा, आजकल आपके बैंक अकाउंट्स जो है बंद हो रहे हैं, आपके क्रेडिट कार्ड्स बंद हो रहे हैं। अगर आप लोग क्रिप्टो करेंसीज में डीलिंग कर रहे हैं तो बहुत सोच समझ के आगे बढ़िएगा, राइट। एक बात आप लोगों ने समझनी है कि भाई क्रिप्टो करेंसीज को आपने लास्ट ऑप्शन रखना है, अनलेस एंड अनटिल आपको उसकी बहुत जबरदस्त नॉलेज है, जो कि मेरे पास नहीं है। तो मैंने आज तक सच बताऊं तो हज़ार दो हज़ार रुपये डाले, धीरे धीरे बढ़ाने की सोच रहा हूं, बट जो रेगुलेशंस चल रहे हैं उनके चलते मुझे डर लगता है कि कहीं भाई मेरा बैंक अकाउंट सील ना हो जाए, मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी एच डी एफ सी बैंक और एस बी आई कार्ड वालों ने जो है ईमेल्स भेजे हैं लोगों को जो लोग क्रिप्टो करेंसीज में डील करते हैं कि आपकी ट्रांजैक्शंस को हम लोग रिस्ट्रिक्ट करने वाले हैं। तो मेरी वन लाइनर सलाह अगर ट्वेंटीज़ वाले लोग सुनेंगे, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 वाले, मैं बोलूंगा equity is the way. Equity में धीरे धीरे आप लोग काम करना सीखिए कि कैसे जो है हम लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं। देखिए, मुझे ट्रेडिंग नहीं आती, बहुत सारे और यूट्यूब चैनल्स हैं जो एक्चुअली में प्रोफेशनल ट्रेडिंग कर रहे हैं। जैसे कि मैं एक व्यक्ति का नाम सुनता हूँ, पी आर सुंदर जी। अब पी आर सुंदर जी बहुत ज़बरदस्त ट्रेडिंग करते हैं, एटलीस्ट उनके यूट्यूब चैनल पर जो दिखता है मुझे पर्सनली, मैं उनको नहीं जानता हूँ, बट जो मुझे वाइब्स आई हैं वो यही आई है कि भाई he is a professional trader, he is a full time into he is full time into trading. तो माइट बी ऐसे व्यक्ति जो है आपको शायद ट्रेडिंग के बारे में कुछ बता पाएं। मुझे भाई मेरे पास बिल्कुल भी ज्ञान नहीं है तो मैं उसके बारे में बिल्कुल नहीं कुछ कहना चाहूंगा। मैं ट्रेडिंग करता हूं क्या? Answer is no. I am a very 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 long term investor. मैं बहुत लॉन्ग टर्म होराइजन के साथ जो है मार्केट के अंदर आया हूं और मुझे लगता है कि मिनिमम मिनिमम 20 साल तो मैं अपने आप को इसके अंदर इन्वेस्टेड रखूंगा। मेरी एज अभी है 35 साल और अब आने वाले 20 साल यानी 55 साल तक मैं इसके अंदर इन्वेस्टेड रहने वाला हूं। मेरा तो ये अप्रोच है। आप 20 साल के हैं तो आप लोगों को मैं यही अप्रोच बोलूंगा कि आपके पास तो समय ही समय है, 40 साल है आपके पास अपने आप को इन्वेस्टेड रखने का। तो प्लीज वो अपना एक माइंडसेट बना के आइए कि I am coming here for the long term. Short term के लिए जो आपको घर चलाने के लिए पैसे चाहिए वो आपकी स्किल, आपकी वोकेशन, आपका प्रोफेशन, आपका बिजनेस जो है आपको कमा के देगा और उसी स्किल, वोकेशन, प्रोफेशन, बिजनेस से जो आप पैसे कमाएंगे वो आप आगे इन्वेस्ट करेंगे। इंडेक्स फंड के बारे में एक बार आपको सब कुछ पता चल जाए तो उसके बाद आप धीरे धीरे जो है Mutual Fund की तरफ जा सकते हैं। बट Mutual Fund में भी ये रायता मत फैलाइएगा कि आपने 10 Mutual Fund के अंदर इन्वेस्ट कर रखा है। एक या दो Mutual Fund आपके लिए बहुत हैं, बहुत हैं। और तीसरी चीज, जब आप Mutual Fund के ऊपर भी थोड़ा सा काबू पालें, आपको समझ आने लग जाए how things work, तब तक आपका इंटरेस्ट डेवलप हो जाए, then you can go direct into stocks. तब आप स्टॉक के बारे में जो है सोच सकते हैं। स्टॉक्स हमेशा ऐसे चूज कीजिए जिनमें आगे 10-15 साल, 20 साल कमाई का बहुत मौका मिलेगा, वो कंपनीज बहुत अच्छी है। Value Investing के प्रिंसिपल्स फॉलो करते हुए स्टॉक को सिलेक्ट कीजिए, आप लोगों को हमेशा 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 फायदा पहुंचेगा। यहां पे आपको लग रहा होगा मैं अपना Value Investing का कोर्स प्रमोट करने की कोशिश करूंगा, बिल्कुल नहीं भाई, कोई जरूरत नहीं है।
आपको जहां से जो सीखना है वहां से सीखें, लेकिन इन्वेस्ट ज़रूर करें। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि आप जितना जल्दी इन्वेस्ट करेंगे ना उतना जल्दी आप आगे बढ़ेंगे। मैंने पहले आपके लिए एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने फैजल की स्टोरी से आपको समझाया था कि कैसे फैजल जो है अपने भाई से आगे निकल जाता है क्योंकि वो पहले इन्वेस्ट करना शुरू कर देता है। एक बहुत फेमस और इन्वेस्टर है, मैं उनका नाम भूल रहा हूँ, आई थिंक मिस्टर दमानी है उनका नाम। उनकी एक वीडियो है यूट्यूब पे, उसमें भी वो दिखाते हैं, वो करीना कपूर और करिश्मा कपूर का एग्जाम्पल लेते हैं कि कैसे जो है एक व्यक्ति अगर पहले इन्वेस्ट करना शुरू करता है तो वो उस व्यक्ति से बहुत आगे निकलता है जो बाद में करना शुरू करता है लेकिन बहुत ज़्यादा पैसे इन्वेस्ट करना शुरू करता है। याद रखिएगा, इन्वेस्टिंग में आप लोगों ने हमेशा ध्यान रखना है, compounding is the eighth wonder but patience is the ninth wonder. और ये बात मैंने बहुत बार अपने स्टूडेंट्स को सिखाने की कोशिश करी है। पेशेंस ज़रूर रखिएगा और शुरुआत जल्दी कीजिएगा। और मैं आपको फिर बता रहा हूं, स्टॉक्स को डायरेक्टली चूज करना इतना आसान नहीं होता है, आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत कुछ सीखना पड़ेगा, तब आप स्टॉक्स को जो है वो चूज कर पाएंगे। इक्विटी अपने आप में एक बहुत अच्छी एसेट क्लास है और मैं चाहता हूं कि आप सब लोग इक्विटी की तरफ आएं, धीरे धीरे आएं और किसी भी तरह से ये ना समझें कि भाई अब तो देखो मार्केट ऊपर ही ऊपर जाएगी, ये देखो मार्केट कितना ऊपर जा रही है, उसने बोला एक्स शेयर खरीद लो बहुत ऊपर जाएगा। हो सकता है वो कुछ समय के लिए ऊपर जाए, लेकिन let me tell you guys, वो शेयर नीचे भी उतनी जल्दी आएगा अगर आपने खुद की कन्विक्शन से उसके ऊपर इन्वेस्ट नहीं किया है। So the summary of this video is, number one, start as early as possible. Number two, insurance. Number three, आपने दूर रहना है फालतू के खर्चे से, फालतू के लोन से। नंबर फोर, आप लोगों ने ध्यान रखना है कि आपने इंडेक्स फंड से जो है आप लोग शुरुआत कर सकते हैं, then mutual fund and then direct into stocks. Crypto से थोड़ा सा दूर रहिए, मैंने आपको बताया कि अभी रेगुलेशंस क्लियर नहीं है। गोल्ड और रियल एस्टेट, रियल एस्टेट अभी हमारे बस की नहीं है, और गोल्ड जो है वो आपको एक ओके ओके रिटर्न देता है। जब आप बहुत सारा पैसा कमाने लग जाएंगे तो मैं आपको गोल्ड की जगह बोलूंगा कि पीपीएफ और एसएसएस में जाइए, वहां पे टैक्स एफिशिएंसी भी है और आपके रिटर्न्स भी सर्टेन होते हैं, फिक्स्ड होते हैं। हाँ, लॉक इन पीरियड जरूर है, बट डेफिनेटली हम वो पोर्शन जो हमें लॉन्ग रन में चाहिए, हमारे रिटायरमेंट कॉर्पस के लिए चाहिए, वो हम रख ही सकते हैं। किसी की बात मत सुनिएगा, ये बात को ध्यान सुन लीजिए। जब भी मैंने पीपीएफ और एसएसएस को प्रमोट किया है, लोग मेरे पास आए और बोला है कि सर यहाँ पे तो सर ये इन्फ्लेशन को बीट नहीं कर पाएगा। देखिए, हर इन्वेस्टमेंट का एक ऑब्जेक्टिव होता है। जब हम स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमारा ऑब्जेक्टिव है कि हमारा वेल्थ क्रिएट हो। जब हम पीपीएफ और सुकन्या समृद्धि स्कीम या डेट इंस्ट्रूमेंट्स के थ्रू जाते हैं, हमारा ऑब्जेक्टिव होता है कि हमारा पैसा सिक्योर रहे, हमारा पैसा लॉन्ग रन में जब हमें कॉर्पस के फॉर्म में चाहिए हो, रिटायरमेंट के टाइम पे चाहिए हो, तब हमारे लिए जो है वो सिक्योर रहे। एंड मैं आपको बहुत रियलिस्टिक फिगर बता रहा हूं, आप बस ध्यान रखिए अपनी पढ़ाई पे, आप बस ध्यान रखिए अपनी स्किल बिल्डिंग पे। And let me tell you guys, अगर आप अपनी इनकम का शुरुआती दौर में जो भी आप अमाउंट इन्वेस्ट कर रहे हैं उसे आप पाँच दस परसेंट से भी बढ़ाते जाएंगे, आप करोड़पति बनेंगे, पक्की बात है। उम्मीद करता हूं आपको फिर से मोटिवेशन मिली है इन्वेस्ट करने की। आपके पास कोई भी सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट से कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं ऐसी वीडियोस आप लोगों को मोटिवेट करने के लिए बनाता रहूंगा। Investing is very simple but it is not easy. आप लोगों को बहुत सारी चीजें सुनाई देती होंगी मार्केट में, आप लोगों को उसे जितना सिंप्लीफाई कर पाएं आपके लिए उतना अच्छा होगा। अगर आप कॉम्प्लिकेट कर देंगे इन्वेस्टिंग को तो वो उतनी ही बेकार होगी। मैं आपको अपने रिटर्न्स क्या बताऊं, बस बहुत अमेजिंग काम किया है भाई, बस लक ने बहुत साथ दिया है। याद रखिएगा, स्टॉक मार्केट में जब भी पैसा कमाएं तो लक को जरूर क्रेडिट दें। पिछले साल 2020 में ऐसा था कि भाई मेरे पास पैसा भी था और मार्केट भी बहुत गिरी हुई थी, तो मैंने उसको बहुत अच्छे से जो है वो एक्सप्लॉइट कर पाया। ये लकी था कि मैं उस समय मार्केट के बारे में मैं सीखना, पढ़ना, इन्वेस्ट करना सीख रहा था और अचानक से मेरे पास एक ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी आई कि दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनीज, दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनीज इंक्लूडिंग यूएस की कंपनीज एकदम थ्रो अवे प्राइसेस पे मिल रही थी। And I tried my best, जितना मैं इन्वेस्ट कर सकता था, डर भी लगा लेकिन जितना मैं इन्वेस्ट कर सकता था मैंने किया। और ऐसे मौके आपके पास भी आएंगे, बट याद रखिए you have to be prepared. और कैसे प्रिपेयर्ड रहेंगे? जब आप जल्दी इन्वेस्टिंग करना शुरू कर देंगे you will learn a lot, और तब तक जब तक अगला बड़ा फॉल आएगा तब तक आप मेंटली प्रिपेयर होंगे और साथ में आप लोगों के पास उस समय पैसा भी होगा, तो ज़रूर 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 बहुत ज़्यादा अमाउंट आप अच्छी कंपनीज के अंदर उस समय इन्वेस्ट कर सकते हैं। राइट गाइज, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई। पसंद आई तो प्लीज सबके साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके जाइएगा। Thank you very much, stay connected, stay ahead, जय हिंद। और हाँ मित्रों, सीखते रहें क्योंकि सीखना बंद तो जीतना।